Junior N T R Telugu industry के वन ऑफ the best एक्टरों में से एक है, लेकिन हाल फिलहाल के अंदर ट्रिपल आर जैसी मूवी देने के बाद तो ये ग्लोबली स्टार बन चुके हैं, क्योंकि भाई इनकी फिल्म ट्रिपल आर का सॉन्ग यानी कि नाटू नाटू ऑस्कर जीत चुका है। तो उसके बाद इनकी काफी बड़ी बड़ी फिल्मों की officially announcement day by day होती जा रही है। तो हम बात करने वाले हैं कि Jr NTR की कौन कौन सी फिल्में आ रही है दो हजार तेईस, चौबीस, पच्चीस में, उस सबको जानेंगे इसी वीडियो में, जिसे जानने के लिए आपको हर बार की तरह एक छोटा सा एक काम करना होगा। वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, चैनल को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा अगर आप चैनल पर नए आए तो। दोस्तों बात करेंगे एनटीआर की फर्स्ट फिल्म जो होने वाली है N T R thirteen. N T R thirteen एक एक्शन ड्रामा फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्शन दे रहे हैं कोटाला शिवा, जो कि Jr NTR के साथ पहले भी जनता गराज जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म बना चुके हैं। तो इस फिल्म के लीड रोल में आपको Jr NTR, जाह्नवी कपूर और विलेन के रोल में आपको सैफ अली खान भी दिखाई दे सकते हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दूं इस फिल्म की जो शूटिंग है वो हाल फिलहाल में स्टार्ट हो चुकी है और इस फिल्म को लगभग ढाई सौ से साढ़े तीन सौ करोड़ के बजट में बनाया जाएगा, जिस फिल्म का वी एफ एक्स और सी जी आई वर्क मिला है ब्रैड मिंच को। अगर आप इन्हें नहीं जानते तो जस्टिस लीग देखिए, एक्वामैन देखिए, बैटमैन वर्सेस सुपरमैन जैसी फिल्में देखिए, वहां के ये वी एफ एक्स सुपरवाइजर रह चुके हैं। और इस फिल्म का जो एक्शन कोरियोग्राफ करेंगे ना वो भी छोटे मोटे व्यक्ति नहीं, यानी कि कैनी बैट्स करने, जो कि मिशन इम्पॉसिबल घोस्ट प्रोटोकॉल का जो एक्शन था ना उसे कोरियोग्राफ इन्होंने ही किया था, यानी कि फिल्म को इंटरनेशनल लेवल पे बनाया जा रहा है। जिस फिल्म का वी एफ एक्स सी जी आई तो देखो हर किसी का दिल जीतेगा, लेकिन एक्शन भी कमाल धमाल बवाल होने वाला है। जी हां दोस्तों, आपको बता दूं ये फिल्म अब तक की काफी बड़ी फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म का बजट भी काफी बड़ा है और इस फिल्म की कहानी कॉन्सेप्ट भी काफी बेहतरीन होने वाली है। ये फिल्म पहले तो देखो पैन इंडिया रिलीज की जा रही थी पांच अप्रैल दो हज़ार चौबीस को, लेकिन अब इस फिल्म के अंदर जैसे जैसे लोग आ रहे हैं इस फिल्म को बनाने के लिए, लग रहा है कि ये फिल्म पैन वर्ल्ड रिलीज होगी, जो कि पांच अप्रैल दो हज़ार चौबीस को ही होगी। दोस्तों
आ रहा हूं मैं।
बात करूंगा नेक्स्ट फिल्म जो होने वाली है वॉर टू। वॉर टू एक एक्शन थ्रिलर फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्शन देंगे अयान मुखर्जी, जो कि हाल फिलहाल में यानी कि दो हज़ार बाईस में ब्रह्मास्त्र जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म बना चुके हैं। तो इस फिल्म के लीड रोल में आपको Jr NTR, ऋतिक रोशन साथ में नजर आने वाले हैं, यानी कि नॉर्थ से लेकर साउथ तक होने वाला है तहलका। और इस फिल्म का हाल फिलहाल में ऑफिशियली अनाउंसमेंट किया गया वाई आर एफ यानी कि यशराज प्रोडक्शन की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, ये फिल्म सिक्वल होने वाला है दो हज़ार उन्नीस में आई वॉर का, जो कि भाई बॉक्स ऑफिस पे एक ब्लॉकबस्टर फिल्म रही थी, जिसके लीड रोल में आपको नजर आए थे ऋतिक रोशन और टाइगर श्रॉफ, जिस फिल्म को लगभग एक सौ सत्तर करोड़ के बजट में बनाया गया था और इस फिल्म ने ना भाई चार सौ पचहत्तर करोड़ कमाए थे। लेकिन अब इसका सिक्वल आ रहा है जो हजार करोड़ बिल्कुल यूं ही क्रॉस करने वाला है। जी हां दोस्तों, आपको बता दूं इस फिल्म से ही Jr NTR भी spyuniverse में रख रहे हैं कदम, जहां हम पहले देखते थे सलमान खान, शाहरुख खान, ऋतिक रोशन spyuniverse का हिस्सा थे, लेकिन अब Jr NTR भी उसी का हिस्सा होने वाले, जिस फिल्म को तीन सौ से साढ़े चार सौ करोड़ के बजट में बनाया जाने वाला है। और इस फिल्म को जो लिखा है वो वाई आर एफ के ऑनर जो है यानी कि आदित्य चोपड़ा ही लिख रहे हैं, जिस फिल्म को काफी बड़े लेवल पर बनाया जाएगा। और ये फिल्म भी पैन इंडिया ही रिलीज होगी, जिस फिल्म की शूटिंग दो हज़ार तेईस के लास्ट से स्टार्ट होने वाली है। जी हां दोस्तों, दो हज़ार तेईस के लास्ट से, यानी कि ये फिल्म भी दो हज़ार चौबीस के लास्ट या पच्चीस की जनवरी में देखने को मिलेगी, यानी कि जनवरी दो हज़ार पच्चीस तक।
Kabir is gone rogue.
बात करेंगे नेक्स्ट फिल्म जो होने वाली है N T R thirty one. N T R thirty one एक मास एक्शन थ्रिलर फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्शन देने वाले प्रशांत नील ही, जो कि K G F one, K G F chapter two जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म बना चुके हैं और हाल फिलहाल में सलार को यही डायरेक्ट कर रहे हैं। जिस फिल्म के अंदर भाई प्रशांत नील शायद अपना यूनिवर्स क्रिएट करने वाले हैं, क्योंकि वो अपना सिनेमेटिक यूनिवर्स बना चुके हैं के जी एफ वन, के जी एफ टू और साथ में सलार को मिलाकर, तो ये भी उनके यूनिवर्स की एक फिल्म हो सकती है जिसके लीड रोल में आपको Jr. NTR नजर आएंगे। और इस फिल्म के विलन के लिए अप्रोच किया जा रहा है बड़े बड़े सुपरस्टारों को, पहले कमल हसन को किया गया था, अब आमिर खान को किया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें ये यूनिवर्स की काफी बड़ी फिल्म होने वाली है प्रशांत नील की, जिस फिल्म को पैन इंडिया ही बनाया जाएगा। जिस फिल्म को प्रोड्यूस करने वाले माइथ्री मूवी कर, यानी कि इस फिल्म की जो शूटिंग है वो दो हज़ार तेईस के लास्ट से स्टार्ट होने वाली है, यानी कि Jr. NTR दो फिल्मों की शूटिंग एक साथ करने वाले हैं, जहां पर वो वॉर टू की शूटिंग स्टार्ट करेंगे वहीं पर एनटीआर थर्टी वन की भी करने वाले हैं, क्योंकि इस फिल्म को भी दो हज़ार पच्चीस के अप्रैल तक रिलीज किया जाना है। बात करूंगा नेक्स्ट फिल्म जो होने वाली एक अनटाइटल एक्शन ड्रामा फिल्म, जिस फिल्म को डायरेक्शन देने वाले त्रिविक्रम, जिसके लीड रोल में आपको Jr. NTR नजर आएंगे। त्रिविक्रम और Jr. NTR पहले S S M B twenty eight जो अब बन रही है, बन के तैयार भी होने वाली है, उसी फिल्म को साथ में करने वाले थे, लेकिन भाई Jr. NTR के डेट ना होने के कारण इस फिल्म को उनके हाथ से निकल जाना पड़ा और अब नई फिल्म वो बनाने वाले हैं, क्योंकि आपको बता दें त्रिविक्रम के पास काफी सारी स्क्रिप्ट है जहां पर वो नेक्स्ट प्रोजेक्ट Jr. NTR के साथ कंटिन्यू करना चाहेंगे। और उन्होंने कहा है कि इस फिल्म को हम अब पैन इंडिया लेवल पर बनाने जा, क्योंकि हाल फिलहाल में S S M B twenty eight जो है वो पैन इंडिया नहीं आ रही है, लेकिन हाँ अब वो पैन इंडिया प्रोजेक्ट पर काम करने वाले हैं, जिसका प्री प्रोडक्शन का काम भी वो स्टार्ट कर चुके हैं। स्क्रिप्ट पर काम अच्छी तरीके से किया जा रहा है क्योंकि फिल्म को काफी बड़े लेवल पर बनाया जाएगा, जिसकी ऑफिशियली अनाउंसमेंट दो हज़ार चौबीस में होने वाली है। तो फिल्म देखते हैं दो हज़ार पच्चीस में कब तक आ पाएगी यार। बात करूंगा Jr. NTR की दो फिल्में जो इन फ्यूचर आपको देखने को मिल सकती हैं। तो पहली फिल्म होने वाली है ट्रिपल आर टू, जो कि पीरियड एक्शन ड्रामा फिल्म होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्शन एस एस राजामौली ही देंगे, जो कि Baahubali one, two, triple R जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्में बना चुके हैं। और आप तो जानते हो हाल फिलहाल में ट्रिपल आर का सॉन्ग नाटू नाटू ऑस्कर भी जीत चुका है, तो फिर ट्रिपल आर टू क्यों ना आए, क्योंकि आपको बता दूं हाल फिलहाल के अंदर इस फिल्म का कोई भी ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं हुआ था, लेकिन जैसे ही फिल्म इंटरनेशनल मार्केट में गई, इंटरनेशनल बड़े बड़े अवार्ड शो में गई, वहां पर जाने के बाद एस एस राजामौली से काफी सारे इंटरव्यू लिए गए और लोगों ने कहा है हमें ट्रिपल आर टू चाहिए, तो एस एस राजामौली इसका ऑफिशियली अनाउंसमेंट कर चुके हैं इंटरनेशनल टीवी इंटरव्यू में, जहां पर इस फिल्म की कहानी को फिर से के वी विजेंद्र प्रसाद ही लिखेंगे, यानी कि एस एस राजामौली के पिताश्री, जिन्होंने Baahubali one, two, Magadheera, triple R और भी काफी बड़ी बड़ी फिल्में लिखी हैं। तो इस फिल्म के प्री प्रोडक्शन पे भी काम स्टार्ट होगा, जिस फिल्म को इन फ्यूचर आप देख पाओगे, क्योंकि हाल फिलहाल में इसका कोई बड़ा अपडेट नहीं है, लेकिन हाँ ये इन फ्यूचर जरूर आएगी दोस्तों। वही बात करने वाले नेक्स्ट फिल्म जो होने वाली है महाभारत। महाभारत एक historical trilogy war drama film होने वाली है, जिस फिल्म को डायरेक्शन देने वाले एस एस राजामौली, जिसके लीड रोल में आपको Jr. NTR, प्रभास, अल्लू अर्जुन, रजनीकांत, मोहनलाल, आमिर खान और भी काफी बड़े कलाकार दिखाई देने वाले हैं जो साउथ से लेकर बॉलीवुड इंडस्ट्री के होने वाले हैं, क्योंकि ये फिल्म इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के इतिहास की सबसे बड़ी फिल्म होने वाली है कास्ट के मामले में और भाई बजट के मामले में, जिसका बजट होने वाला है हजार से पंद्रह सौ करोड़। इस फिल्म को राजामौली अपने ही व्यू यानी कि अपने क्रिएशन के द्वारा बनाएंगे और अपनी ही एक तरीके से महाभारत को दिखाएंगे, जिसे मल्टीपल पार्टों में बनाया जाने वाला है। जिस फिल्म को लिख चुके हैं के वी विजेंद्र प्रसाद। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दूं इसका जो फर्स्ट पार्ट है वो प्लान किया गया है दो हज़ार सत्ताईस के लिए। तो देखते हैं इसका ऑफिशियली अनाउंसमेंट कब होगा, लेकिन इन फ्यूचर ये फिल्म आपको जरूर देखने को मिल पाएगी। तो यही थी Jr NTR की आने वाली छह बड़ी फिल्में। इनमें से कौन सी बड़ी फिल्म का आपको बेसब्री से इंतजार कमेंट में जरूर बताएगा। अगर आप भी किसी हीरो डायरेक्टर की फिल्म नहीं चाहते हो यार कमेंट कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ। जब तक के लिए।